नमस्कार, स्वागत आप सभी का सिलसिला बाजारों का में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शाटी और सिलसिला बाजारों का मैं आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहां पर कम्युनिटी बाजार का अपडेट लेकर। जानेंगे कि आज शुक्रवार के दिन हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कम्युनिटी बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, कैसा खुलता नजर आ रहा है और उस पर रूपा मेहता की क्या राय रहेगी। और शुरुआत करेंगे यहाँ पे हम सबसे पहले नॉन agri कम्युनिटीज में हमेशा की तरह ही सोने और चांदी से। तो देख रहे हैं कि सोने चांदी में कल को कुछ बढ़त देखने को मिली थी, आज देख रहे हैं ऊपरी स्तरों से हल्की सी मुनाफा वसूली आई है। अठारह डॉलर पर इस समय gold ट्रेड करता नजर आ रहा है, आधे फीसदी की करेक्शन है, लगभग साढ़े आठ डॉलर लुढ़का है। साढ़े आठ डॉलर यानी कि जो कल के कारोबारी सत्र में gold था वो 1900 डॉलर के ऊपर भी जाता हुआ नजर आया था। gold के अंदर एक बार फिर से देख रहे हैं कि सेफ हेवन डिमांड निकल के सामने आ रही है। आपको बता दें कि ये जो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स चल रही है, रशिया और यूक्रेन के बीच जो विवाद चल रहा है और उसको लेकर अलग-अलग देशों के राष्ट्रपति और जो अलग-अलग देशों से जो बयान निकल के सामने आ रहे हैं और जो अटकलें लगाई जा रही हैं, उसके मद्देनजर सोने चांदी की जो कीमतें हैं उनमें उछाल देखने को मिला है। आपको बता दें ये जो कीमतें देखने को मिली हैं सोने की इस समय वो जून 2021 में जो देखने को मिली थी अब लगभग उतनी देखने को मिली है। वहीं वायदा अगर बात करें अगर घरेलू वायदा की, तो घरेलू वायदा एमसीएक्स पर भी सोना चांदी आ, सोने की जो कीमतें हैं वो भी पचास हजार के पार निकल चुकी हैं। हल्का सा दबाव घरेलू वायदा पर भी देखने को मिला है। निवेशकों ने ऊपरी स्तरों से सोने में मुनाफा वसूली की है, इंटरनेशनल में भी और डोमेस्टिक में भी, जिसकी वजह से सोने में अभी देख रहे हैं कि हल्की सी नरमी देखने को मिली है। नरमी नहीं कहेंगे इसको, करेक्शन कहेंगे कि ऊपरी स्तर से प्रॉफिट बुकिंग बनती नजर आई है। जो भाव है सोने के, gold के, वो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव इस वक्त बने हुए हैं। और आगे भी जब तक रशिया और यूक्रेन का जो विवाद पूरा नहीं हो जाता है, समझौता नहीं हो जाता है, तब तक सोने की जो सेफ हेवन डिमांड है वो ऐसी ही निकलती रहेगी। सोने की जो कीमतें हैं वो ऐसी अट्रैक्टिव अच्छी खासी तेजी के साथ ट्रेड करती रहेंगी। कोल्ड वॉर एक बार खत्म हो जाए उसके बाद हो सकता है कि सोने की जो कीमतें हैं थोड़ी नरम पड़े, लेकिन जब तक जियोपॉलिटिकल टेंशन्स चालू रहेंगी सोने चांदी की जो कीमतें ऐसी उछलती रहेंगी।
दूसरा, सिर्फ जियोपॉलिटिकल टेंशन ही नहीं है जो सोने चांदी की कीमतें बढ़ा रही हैं, इसमें बहुत बड़ा जो हिस्सेदारी है वो महँगाई का भी है। इन्फ्लेशन रेट लगातार बढ़ता जा रहा है। अमेरिका में हमने चार दशकों के उच्चतम स्तर पर महँगाई देख चुके हैं, यानी कि 40 साल। भारत में भी जो महँगाई दर है लगातार बढ़ती जा रही है। यूके, यूनाइटेड किंगडम की भी जो आ, कह सकते हैं इसको जो रिटेल इन्फ्लेशन है उसमें भी काफी बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोने की कीमतों को सपोर्ट मिलता नजर आ रहा है और सोने चांदी, आ, सोने चांदी की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि कॉमेक्स पर जो gold की जो कीमतें हैं वो पहले से ही तीन दशमलव छह फीसदी ज्यादा है अगर साल दर साल की बात की जाए, लेकिन जो जून 2000 जो 2020 में सोने की जो रिकॉर्ड स्तर देखने को मिले थे 2100 डॉलर के करीब कॉमेक्स पर, उससे भाव अभी भी नीचे ही है। 1900 का लेवल तो टच हो चुका है, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है, लेकिन सोने की जो कीमतें हैं अभी भी अट्रैक्टिव ही बनी हुई है, जो आगे भी ऐसी ही देखने को मिल सकती हैं। जब तक सोने चांदी की, जब तक कि कोल रशिया यूक्रेन का विवाद टल नहीं जाता है, खत्म नहीं हो जाता है, तब तक सोने चांदी की जो कीमतें हैं ऐसे ही तेजी के साथ कारोबार करती नजर आ सकती हैं। आपको बता दें, जानकारों का मानना है कि gold में इस समय जो रेजिस्टेंस रहेगा वो लग ऊपर में 1920 से 1930 डॉलर के करीब का रहेगा, यानी कि सोने की जो कीमतें हैं कॉमेक्स पर इंटरनेशनल मार्केट में ऊपर में 1920 डॉलर से 1930 डॉलर तक जाती नजर आ सकती है। और अगर जो सेफ हेवन डिमांड है वो थोड़ी यहां से और बड़ी रहती है, सेफ हेवन डिमांड यहां से और निकलती है, तो सोने चांदी की जो कीमतें हैं ऊपर में जानकारों के अनुसार 1970 डॉलर के लेवल तक भी जा सकती हैं। तो काफी अच्छा लेवल है, काफी अट्रैक्टिव लेवल है 1970 डॉलर, लेकिन तभी देखने को मिलेगा अगर सेफ हेवन डिमांड बहुत ही ज्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि हम देखते हैं कि सोने चांदी को दरअसल जब भी कुछ आपदा आती है, जब भी कुछ संकट आता है किसी भी तरह का, तो सोने चांदी को as a safe haven demand use किया जाता है। सेफ हेवन के तौर पर उसको देखा जाता है कि हाँ, अगर पैसा काम नहीं आएगा तो सोना चांदी बेचकर गुजारा हो जाएगा या फिर कुछ दूसरी चीज खरीद ली जाएगी। तो सोने चांदी को उस श्रेणी में गिना जाता है जिससे कि जो दूसरी चीजों का एक्सचेंज है वो किया जा सकता है और लोग को जरूरत भी रहती है। इसकी वजह से सोने चांदी की जो डिमांड है सेफ हेवन डिमांड में निकलती है। इसी के साथ बात करें यहां से अगर अब crude oil की, तो कच्चा तेल देख रहे हैं कि डब्ल्यू टी I इक्यानवे डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, पौने एक फीसदी की करेक्शन है। ब्रेंट crude oil बानवे डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, आधे फीसदी की करेक्शन के साथ। देख रहे हैं कि पिचानवे छियानवे डॉलर के बाद अब crude की जो कीमतें हैं यहां से फिसलती हुई नजर आई हैं। आपको बता दें कि ये जो यूएस और ईरान के बीच जो न्यूक्लियर डील की बातें चल रही हैं उसकी वजह से अब कच्चे तेल की जो कीमतें हैं उन पर एक दबाव पड़ता नजर आया। अदरवाइज जो जिस हिसाब से जियोपॉलिटिकल टेंशन्स चल रही हैं उसके हिसाब से कच्चे तेल की जो कीमतें हैं वो 100 डॉलर के पार जा सकती हैं, ऐसा जानकारों का मानना है। लेकिन इसी बीच आईईए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का भी एक स्टेटमेंट आया है कि साल 2022 और साल 2023 के अंदर कच्चे तेल की जो डिमांड है इतनी बढ़ जाएगी जिसकी वजह से जो उत्पादन है कच्चे तेल का वो मुख्य उत्पादक देशों को बढ़ाना ही बढ़ाना पड़ेगा डिमांड मीट करने के लिए। इतनी ज्यादा डिमांड बढ़ जाएगी और जब कच्चे तेल का जो उत्पादन बढ़ेगा उसकी वजह से जो रेंज रहेगी कच्चे तेल की वो 60 से लेकर 70s की रेंज में आ सकती है, ऐसा आईईए का बयान निकल के सामने आया है। और अभी बता दें कि कच्चे तेल में <coughs> माफ कीजिएगा, कच्चे तेल में अगर हल्की फुल्की भी करेक्शन आ भी रही है तो ज़्यादा नहीं जाएगी, ज़्यादा नीचे भी कच्चे तेल नहीं जाएगा क्योंकि रशिया और यूक्रेन का जो कोल्ड वॉर है वो देखने को मिल रहा है। अगर ईरान से थोड़ी सप्लाईज हो जाती है कच्चे तेल की तो हो सकता है कि मार्केट में थोड़ी सप्लाई बढ़े और कच्चे तेल की कीमतों में हल्की फुल्की नरमी देखने को मिले। अदरवाइज कच्चे तेल की जो कीमतें हैं और जो बाजार है वो ऐसी ऊपर चढ़ा रह सकता है। बात करें यहां से अगर आप basemetals की, तो basemetals में देख रहे हैं कि कॉपर 4.5 डॉलर्स पर है, पौने एक फीसदी की तेजी देखने को मिल रही है कॉपर में इंटरनेशनल मार्केट में। बात करें अगर घरेलू वायदा की, तो घरेलू वायदा में एमसीएक्स जिंक 300 पर है, निकल 1809 पर है, निकल में शानदार तेजी देखने को मिल रही है। एमसीएक्स लेड 185 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि आज सबसे अच्छी जो तेजी basemetals में बनती नजर आ रही है वो निकल में बनती नजर आ रही है। आपको बता दें कि निकल एक बार फिर से 1800 के ऊपर निकला है। एमसीएक्स घरेलू वायदा बाजार की बात करी जाए तो 1800 के ऊपर एक बार फिर से निकला है। आपको बता दें कि चाइना में निकल की जो इन्वेंट्रीज हैं, यानी कि जो स्टॉक है निकल का चाइना में जनवरी के महीने में वो घटा है, जिसकी वजह से निकल की कीमतों में घरेलू स्तर में भी तेजी देखने को मिली है। और हमारी जो जानकार हैं रूपा मेहता, उन्होंने basemetals में हमेशा तेजी ही बताई है कि basemetals में हमेशा निचले स्तर पर खरीदारी करें, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के साथ साथ जो basemetals हैं लॉन्ग टर्म में भी मुनाफा जरूर देते हैं और वैसा ही ट्रेंड हम अब फॉलो होते हुए देख भी पा रहे हैं। दूसरा, बे आगे चल के आने वाले समय में दो आ, एक से डेढ़ साल के अंदर अंदर basemetals की जो कंजप्शन है, जो खपत है, वो बढ़ने वाली है एकदम से, क्योंकि भारत में भी अब इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का दौर आ जाएगा, जिसकी वजह से basemetals की जो खपत है ज्यादा देखने को मिलेगी। भारत के साथ साथ जो अन्य देश हैं वो भी अब इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की ओर चल पड़े हैं। अमेरिका में हम पहले ही देख चुके हैं कि टेस्ला कदम रख चुकी है।
टेस्ला के साथ साथ और भी बहुत सारी कंपनीज हैं जिनमें basemetals का यूज़ किया जाएगा बनाने के लिए, मेटल्स का इस्तेमाल किया जाएगा और बैटरीज के लिए जो लिथियम्स वगैरह यूज़ होते हैं उसमें भी तेजी देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल रुझान basemetals में तेजी वाला ही रहने वाला है। जो कंडक्टर्स और सेमीकंडक्टर्स की जो कंजप्शन है आने वाले समय में, आने वाले कुछ सालों में वो जोरदार ही बढ़ने वाली है, जोरदार ही देखने को मिलेगी। तो ये तो बात करी थी हमने यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज की।